Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MPSET 2024 examination को Qualify करने के लिए Paper 1 या पेपर 2 कौन सा सेक्शन ज़्यादा ज़रूरी होता है? दोनों पेपर्स में से किसमें ज़्यादा मेहनत करने से आपका सिलेक्शन होगा या फिर कौन सा पेपर ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ज़्यादा स्कोरिंग होता है? ये सबसे बड़े सवाल हैं जो स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो देखने के बाद आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, क्योंकि इसमें मैं आप लोगों को Paper 1 एंड पेपर 2 दोनों के इंपॉर्टेंस बताने वाली हूँ। साथ ही ये भी बताऊंगी कि कैसे आप अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जामिनेशन को Qualify कर सकते हो। तो शुरू करते हैं डिस्कशन। सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स आपको इसमें पेपर पैटर्न को समझना है। देखिए क्या होता है कि Paper 1 और पेपर 2 अगर हम इंपॉर्टेंस की बात करें तो ये दोनों पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट right? लेकिन क्या रहता है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स पेपर 2 में बहुत अच्छा स्कोर कर लेते हैं, क्योंकि ये होता है हमारा सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर। अब देखिए ये आपका ऐसा सब्जेक्ट है जो आप लोगों ने अपने ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा था, तो लगभग 5 सालों से जो सब्जेक्ट आप लोग पढ़ रहे हो उसमें आप लोगों को लगता है कि हम इजीली अच्छा स्कोर कर लेंगे and maximum students paper 2 में अच्छा स्कोर कर भी लेते हैं। जो आपका सिलेक्शन लेने में मदद करता है वो होता है हमेशा Paper 1, ठीक है? क्योंकि देखिए स्टूडेंट्स पेपर 2 तो सबने बराबर का पढ़ा है, इसकी हेल्प से काफी बच्चे अच्छा स्कोर कर लेंगे। सिलेक्शन लेने के लिए आप लोगों को बाकी सबसे रेस में थोड़ा आगे दौड़ने की जरूरत होती है एंड आपको रेस में आगे रखने के लिए ही स्पेशली Paper 1 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप लोग इसमें 100 में से 80 प्लस टारगेट लेकर के चलते हो और 80 प्लस स्कोर करना बिल्कुल पॉसिबल है, और अगर आप ये कर लेते हो तो कोई नहीं रोक सकता आपका सिलेक्शन फर्स्ट अटेम्प्ट में होने से। ओके, सो Paper 1 क्योंकि सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन पेपर है, कंपलसरी पेपर है एंड यकीन मानिए कि सेट एग्जामिनेशन में Paper 1 इतना इजी होता है कि अगर आप लोग आगे आने वाले 3 से 4 महीने अच्छे से इसको पढ़ लेते हो, ज्यादा नहीं पढ़ना है, 3 से 4 महीने सिर्फ दिन में 2 घंटे भी Paper 1 को पढ़ लेते हो तो बहुत इजीली आप अपना टारगेट 80 प्लस अचीव कर सकते हो। एंड पेपर 2 पे हम बाद में आएंगे, लेकिन Paper 1 के लिए देखिए स्टूडेंट्स मैं एक कंप्लीट कोर्स भी लेकर आई हूँ जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल एंड पैटर्न के हिसाब से बनाया गया है। आप अगर स्टूडेंट्स के फीडबैक देखोगे हमारे चैनल पर तो आपको बहुत क्लियर पता चल जाएगा कि स्टूडेंट्स ने इसी Paper 1 कंप्लीट कोर्स से कितना अच्छा पिछले एग्जामिनेशन में स्कोर किया था। यहाँ पर आपके कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ सेम टॉपिक के एमसीक्यूज एंड पीवाईक्यूज आपको प्रैक्टिस करवाए जाएंगे ताकि आपको ये क्लियर आइडिया साथ साथ में ही मिलता रहे कि जो टॉपिक आपने पढ़ा है उसमें से कैसे आप लोग अच्छा स्कोर कर सकते हो और उसमें से कैसे क्वेश्चंस आते हैं। Full syllabus mock test available है जिसमें से guaranteed as it is questions exam में देखने को मिलते हैं and 2000 plus MCQ question bank है जिसमें कि सभी स्टेट्स के यूनिट वाइज क्वेश्चंस आपको आंसर्स के साथ मिल जाएंगे एंड इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन भी किसी किसी क्वेश्चन में ऐड की गई है जिनके साथ जरूरत है। एंड इसके लिए एक न्यू बैच हम फर्स्ट अप्रैल से शुरू कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स आप सभी के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके इस कोर्स की पूरी जानकारी ले लीजिए एंड फ्री वीडियोस के लिए, लाइव क्लासेस के लिए Global Online ऐप को डाउनलोड करना। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको लिखना है कोर्स का नाम। इसके ओवरव्यू के बाद जब कंटेंट पर क्लिक करोगे कुछ फ्री वीडियोस भी हैं एंड रिकॉर्डेड वीडियोस है मेरे कंप्लीट कोर्स की। साथ ही स्टूडेंट्स लाइव क्लासेस भी आपको मिलेगी। इन दोनों के कॉम्बिनेशन को अगर आप साथ में लेकर चलते हो तो इसके बाहर से आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। 2000 एमसीक्यूज भी आपको मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर पेपर्स भी हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में मॉक टेस्ट भी अवेलेबल हैं। यहीं से पढ़ लीजिए, इसके बाहर से ना तो कुछ एग्जाम में आएगा ना ही आपको पढ़ने की जरूरत है। आपको बस गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट करना है एंड इस कोर्स की सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। ओके, सो हम जैसे स्टूडेंट्स बात कर रहे थे कि कौन सा पेपर आपको सिलेक्शन दिलाता है, तो इसका आंसर तो मैंने आपको बता दिया था कि अगर आपको अपना सिलेक्शन पक्का करना है तो उसके लिए मेजर फोकस Paper 1 पर रखिए एंड Paper 1 में आप चाहो तो किसी भी यूनिट से अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। सभी यूनिट्स इक्वली इंपॉर्टेंट होती है। ओके, एंड Paper 1 और पेपर 2 में ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, कैसे हमें फोकस करना है चीजों पर। तो एक चीज और याद रखिए कि पेपर 2 ना बहुत बच्चे ये करते हैं कि भाई हमारा सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर है, हमें सब कुछ आता है, हमने अपने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में बहुत अच्छा स्कोर किया है इसी सब्जेक्ट में। बट याद रखिएगा कि ये आपका एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, आपके कॉलेज लेवल में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस के लेवल में और तरीके में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो आप लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप लोग जैसे भी अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं सबसे ज़्यादा focus previous year question papers पर रखिएगा। ठीक है, जितने भी ईयर्स के पेपर्स होंगे सब Paper 1 और पेपर 2 अपने पास डाउनलोड करके प्रिंट करके जैसे भी पढ़ना चाहते हो रख लीजिए, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर्स ही आपको एक क्लियर आइडिया देते हैं कि कैसे एग्जामिनेशन की तैयारी हमें करनी है। तो इस बात पर अपना मेजर फोकस रखिएगा, 100% यही वो तरीका है जो सिलेक्शन लेने में मदद कर सकता है। इसके अलावा भी स्टूडेंट्स अगर कोई कंफ्यूजन है आपको, कोई भी डाउट्स हैं Paper 1 को लेकर या पेपर 2 को लेकर, तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हो। या फिर इसके अलावा एक टेलीग्राम ग्रुप है Ankita Sood paper 1 UGC NET SET preparation, आप उस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये है वो टेलीग्राम चैनल, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट्स हैं तो यहाँ पर आप डायरेक्टली मेरे साथ बात कर सकते हो, अपने सारे सवाल मुझसे पूछ सकते हो। एंड uh, कुछ भी और कंफ्यूजन है तो भी आप कमेंट कर सकते हो या फिर डायरेक्टली टेलीग्राम एक बेस्ट ऑप्शन है, इस पे ही कनेक्ट मुझसे कर लीजिए। Okay, so thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.